नमस्कार, Mahake Hindi चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं सोहन लाल शर्मा। आज के इस वीडियो में प्रस्तुत है वितान भाग 2 पुस्तक के पाठ अतीत में दबे पांव के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। तो लीजिए पेश है आज का ये वीडियो। पहला प्रश्न, सिंधु घाटी सभ्यता एक लो प्रोफाइल सभ्यता थी, स्पष्ट कीजिए। जवाब है कि सिंधु घाटी सभ्यता में कहीं भी धर्मतंत्र या राजतंत्र की ताकत का प्रदर्शन करने वाले महल, उपासना स्थल, मूर्तियां नहीं मिले हैं। यहाँ न भव्य राज प्रासाद ही मिले हैं, न मंदिर और न राजाओं या महंतों की समाधियां। यहाँ से मिली राजा की मूर्ति पर जो मुकुट है उसका आकार बहुत छोटा है। यहाँ से मिली नावें भी बहुत छोटे आकार की है। फिर भी ये सभ्यता सभी साधनों से संपन्न थी। दूसरे शब्दों में यहाँ आडंबर या दिखावा नहीं था। इस कारण से हम कह सकते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता एक लो प्रोफाइल सभ्यता थी। अगला प्रश्न, क्या हम सिंधु घाटी सभ्यता को जल संस्कृति कह सकते हैं? तो इसका जवाब है कि सिंधु घाटी सभ्यता में इमारतों से पहले कुओं का प्रबंध किया गया है। ये कुएं पक्की हुई एक ही आकार की ईंटों से बने हैं। इतिहासकार बताते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता संसार में पहली ज्ञात संस्कृति है जो कुआं खोदकर भूजल तक पहुंची थी। उनके मुताबिक केवल मोहनजोदड़ो में 700 के करीब कुएं थे। यहाँ जल निकासी की अद्भुत व्यवस्था देखने को मिलती है, जिसमें नालियां पक्की ईंटों से बनी थी और पक्की ईंटों से ही ढकी थी। साथ ही यहाँ एक विशाल महाकुंड भी मिला है, जिसका उपयोग किसी धार्मिक अनुष्ठान में होता था। अतः नदी, कुएं, कुंड, स्नानागार और बेजोड़ पानी निकासी के आधार पर हम सिंधु घाटी सभ्यता को जल संस्कृति कह सकते हैं। अगला प्रश्न, मोहनजोदड़ो को देखते देखते लेखक को किस शहर की याद हो आई और क्यों? तो जवाब है कि मोहनजोदड़ो के वीरान शहर को देखते देखते लेखक को जैसलमेर के गांव कुलधरा की याद हो आई। ये पीले पत्थर के घरों वाला सुंदर गांव था जो अब वीरान है। कोई 150 साल पहले राजा से तकरार पर गांव के स्वाभिमानी लोग रातों रात अपना घर छोड़कर चले गए। उस समय के वे मकान खंडहर हो गए पर ढहे नहीं हैं। वे आज भी अपने निवासियों की प्रतीक्षा में खड़े लगते हैं।
अगला सवाल, सिंधु घाटी सभ्यता में सुरुचि का ज्यादा महत्व था। यहाँ सौंदर्य बोध तो है, लेकिन वह राज पोषित या धर्म पोषित न होकर समाज पोषित है। स्पष्ट कीजिए। तो जवाब है कि इस कथन का आशय है कि सिंधु घाटी सभ्यता के निवासी सुंदर रुचि वाले मनुष्य थे। वे प्रत्येक कार्य को बड़े ही सुंदर ढंग से किया करते थे। सिंधु सभ्यता का जो नगर नियोजन है, सड़कें, ढकी हुई नालियां, जानवरों और मनुष्यों के चित्र से चित्रित मिट्टी के बर्तन, खिलौने, मूर्तियां, गहने आदि को देखकर हम कह सकते हैं कि यहाँ के नागरिकों में सौंदर्य बोध था, अर्थात सुंदर चीजों का ज्ञान एवं उनके प्रति रुचि थी। लेकिन यहाँ मिस्र की तरह राजा की कोई बड़ी समाधि नहीं मिली है और न ही यहाँ कोई बड़ा धार्मिक स्थल मिला है। इससे ये कहा जा सकता है कि उनका ये सौंदर्य बोध किसी राजा के द्वारा प्रेरित नहीं था, बल्कि समाज से प्रेरित था। अगला प्रश्न, सिंधु सभ्यता साधन संपन्न थी पर उसमें भव्यता का आडंबर नहीं था, कैसे? जवाब है कि सिंधु सभ्यता बहुत संपन्न सभ्यता थी। इस सभ्यता में प्रत्येक तरह के साधन उपलब्ध थे, फिर भी कोई बनावटीपन या आडंबर नहीं था। इस सभ्यता के लोगों ने सुनियोजित और मनोहारी निर्माण किया था। निर्माण शैली साधारण होने के बाद भी दिखावे से कोसों दूर थी। सर्वत्र साधन संपन्नता व समृद्ध व्यवस्था, सुनियोजित नगर योजना दिखती है। इसीलिए सिंधु सभ्यता में भव्यता थी, आडंबर नहीं। अगला प्रश्न, मोहनजोदड़ो शहर की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। तो विशेषताएं हैं, मोहनजोदड़ो हड़प्पा सभ्यता की राजधानी था। ये 200 एकड़ हेक्टेयर में बसा हुआ था, जिसकी आबादी पचासी हजार थी। यहाँ की नगर योजना बहुत अधिक विकसित व सुव्यवस्थित थी। यह शहर छोटे मोटे टीलों पर आबाद था। यहाँ की सड़कें सीधी थी या फिर आड़ी। मुख्य सड़क की चौड़ाई 33 फीट थी। सड़क के दोनों ओर घर थे, परंतु घरों के दरवाजे गलियों में थे। यहाँ पर मरुभूमि नहीं थी। कृषि उन्नत दशा में थी। कपड़ों की रंगाई व कढ़ाई के भी प्रमाण मिले हैं। और एक और विशेषता, यहाँ पशुपालन व व्यापार भी विकसित था। अगला प्रश्न, मोहनजोदड़ो में प्राप्त वस्तुओं में औजार तो है पर हथियार नहीं। इस कथन से सिंधु सभ्यता के बारे में आपकी क्या धारणा बनती है? तो जवाब है कि मोहनजोदड़ो में अनेक वस्तुओं के अवशेष मिले हैं, परंतु उनमें किसी प्रकार के हथियार नहीं मिले। इससे ये धारणा बनती है कि इस सभ्यता में राजतंत्र या धर्मतंत्र नहीं था। ये समाज से अनुशासित सभ्यता थी जो यहाँ की नगर योजना, वास्तुशिल्प, मुहर ठप्पों, जल व सफाई जैसी सामाजिक एकरूपता को कायम रखे हुए थी। और अंतिम प्रश्न है कि मोहनजोदड़ो और चंडीगढ़ के नगर शिल्प में क्या समानताएं पाई जाती है? तो जवाब है कि मोहनजोदड़ो और चंडीगढ़ के नगर शिल्प में अनेक समानताएं देखने को मिलती है। दोनों नगरों में सड़कों के दोनों ओर घर हैं, परंतु किसी भी घर का दरवाज़ा सड़क पर नहीं है। सभी घरों के दरवाजे अंदर गलियों में हैं। दोनों नगरों में घर जाने के लिए मुख्य सड़क से सेक्टर में जाना पड़ता है और फिर घर की गली में प्रवेश करके घर में पहुंच सकते हैं। ऐसे ही उपयोगी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक व शेयर करना न भूलें। बने रहिए चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।